नमस्कार दोस्तों, Paramount Agro Institute Jotwara Jaipur में आप सभी का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन। जैसे कि अपने जो पीछे वाली क्लास चल रही थी तो चलते वक्त को टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई। टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से अपनी क्लास वहीं स्थगित कर दी गई थी और जहां से क्लास का ब्रेक हुआ वहीं से क्लास को अपन स्टार्ट करते हैं आज। देखो दोस्तों, अपनी क्लास चल रही थी इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, यानी विद्युत के प्रभाव पे चल रही थी। उसमें पहला प्रभाव चल रहा था हीटिंग इफेक्ट, यानी ऊष्मीय प्रभाव, यही चल रहा था। उस पे अपन ने अध्ययन करते करते आगे बढ़े तो अपन चल रहे थे क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन अपन ने एक सोल्व किया था। अब अपन आ रहे हैं सेकंड क्वेश्चन पे कि एक 250 वाट का विद्युत हीटर है और 15 मिनट तक उसको चलाया जाता है और 230 वोल्टेज सप्लाई पर चलापन चलाने पर ये बताओ कितने जूल ऊष्मा एनर्जी पैदा करेगा। तो अपन देखते हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन देखते हैं अपन। देखो, एक 250 वाट का हीटर, एक 250 वाट का हीटर कितने वाट का है? 250 वाट का हीटर है जो पंद्रह तक पंद्रह मिनट तक तक चलाया जाता है। दोस्तों इसकी पावर कितनी है? 250 वाट है। 250 वाट का हीटर है, 15 मिनट तक चलाया जाता है और इस हीटर को 230 वोल्टेज से, इस हीटर को हीटर को 230 वोल्टेज, कितना वोल्टेज है? 230 वोल्टेज, 230 वोल्टेज सप्लाई से संयोजित किया जाता है। 230 वोल्टेज स्रोत से जोड़ा जाता है। तो बताओ ये कितनी ऊष्मा जूल में उत्पन्न करेगा? तो बताओ बताओ यह हीटर कितनी ऊष्मा कितनी ऊष्मा जूल में पैदा करेगा? लो दोस्तों, आपके सामने अगला क्वेश्चन आया है। एक विद्युत हीटर है जो 250 वाट का हीटर है और 15 मिनट तक यूज़ करते हैं इसको, ठीक है ना? 15 मिनट तक इसको चलाए जाने में कितनी ऊर्जा या उष्मा जूल में, कितनी उष्मा जूल में जनरेट करेगा? लेकिन इस हीटर को 230 वोल्टेज स्रोत से जोड़ा जाता है। तो दोस्तों इसको सोल्व करो। सबसे पहले कंडीशन बता दूँ मैं आपको, जो हीट जनरेट होती है ना, उस हीट यानी उष्मा की गणना है। इधर देखो उष्मा की गणना, ध्यान से देखो उष्मा की गणना। अपन उष्मा की गणना है वो क्या तीन मेथडों से कर सकते हैं। पहला मेथड है H बराबर आई का स्क्वायर आर टी। दोस्तों इससे कर सकते हैं क्या, H बराबर आई का स्क्वायर आर टी। इसका मतलब क्या हुआ है, जो ये आई का स्क्वायर आर टी है ये क्या आ गया अपने पास, पावर आ गया। देखो पावर निकल के आ गया कि यहाँ पे आई का स्क्वायर are, क्योंकि आपने पीछे पढ़ा था वी का स्क्वायर अपॉन are होता है क्या, P बराबर क्या है, P बराबर F into S upon T, ऐसे पढ़ा था क्या, P बराबर W बटा T पढ़ा था क्या। बहुत सारे ऐसे सूत्र आपने यूज़ किया था बहुत जगह, और बहुत सारे ऐसे सूत्र आपने पावर के यूज़ किया। सबसे पहली कंडीशन है आई का स्क्वायर आर टी है। सेकंड कंडीशन है वन अपॉन जे आई का स्क्वायर आर टी। दोस्तों ऐसे भी निकाल सकते हो, H बराबर चार पॉइंट दो आई का स्क्वायर आर टी, ऐसे भी निकाल सकते हो। ये आपके पास ये क्या है, तीन सूत्र आ गए हैं और तीनों सूत्र से आप क्या है हीट हीट की गणना कर सकते हो, यानी उष्मा की गणना आप कर सकते हो। तो देखो अपने इस क्वेश्चन में देखते हैं, सबसे पहले एक 250 वाट यानी पावर कितनी आ गई अपने पास, 250 वाट। अब देखो इसका मतलब क्या है, और ये ये तो पावर है, तो अपने पास पावर आ गई कितना करेंगे, ठीक है ना, मिनट को सेकंड में चेंज करेंगे तो 60 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब देखते हैं इसको सोल्व कर लें, तो को h बराबर कितना हो गया 250 इंटू सेकंड में कन्वर्ट कर लो मिनट को, पंद्रह छह की नब्बे, कितना हो गया 900 सेकंड, ठीक है ना। अपने पास क्या आ गया 900 सेकंड, ठीक है ना। मिनट 15 मिनट थी, मिनट को अपन ने क्या कर लिया सेकंड में कन्वर्ट कर लिया, तो सेकंड में कितना है 900 सेकंड। देखो इसको सोल्व करेंगे 250 इंटू नौ सौ, तो पच्चीस अंटे दो सौ पच्चीस नाम दो सौ पच्चीस, इसका मतलब है ये लो, है ना।
बाईस हजार पाँच सौ क्या आ गया? जूल, बाईस हजार पाँच सौ जूल, ये आंसर जूल में। लो दोस्तों, इस क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले लो एक बार। क्या क्वेश्चन समझ में आ रहा है सबके? अगर नहीं समझ में आ रहा है तो अपन और देख लेंगे इसको एक बार। देखो स्क्रीनशॉट ले लो पहले इसका। देखो एक बार दोबारा और देख लेते हैं इसको। एक 250 वाट का हीटर है, पावर कितनी है आपके पास? 250। 15 मिनट तक चलाया जाता है। इस हीटर को 230 वोल्टेज स्रोत सप्लाई से संयोजित किया जाता है। तो बताओ कि ये हीटर है वो कितनी ऊष्मा जूल में जनरेट करेगा। तो सबसे पहले कंडीशन है हीट जनरेट करेगा, उसकी गणना आप तीन फॉर्मूलों से कर सकते हो। बोले एच बराबर एच बराबर आई का स्क्वायर आर टी, एच बराबर आई का स्क्वायर आर टी। देखो आई का स्क्वायर आर टी है वो पावर आती है, ठीक है ना। तो पावर निकालने का, ठीक है ना, पावर ऐसे भी तो निकाल सकते हो, P बराबर V का स्क्वायर अपॉन आर, पावर ऐसे भी निकाल सकते हो V into आई। ये सर्किट डीसी में काम करेगा। अगर मैं ऐसे कर दूं V into I into cos phi, तो ये cos phi AC circuit में काम करेगा। ये केवल डीसी में काम करेगा, ये डीसी में काम करेगा, ये एसी में, क्योंकि डीसी में cos phi का अस्तित्व नहीं होता है और एसी में cos phi का अस्तित्व होता है, ठीक है ना। अब देखते हैं, बोले यहाँ है पावर और पावर क्या है, आई का स्क्वायर आर, तो यहाँ आई का स्क्वायर आर पावर आ गई अपने पास। अब दूसरी कंडीशन है कि H बराबर वन अपॉन जे आई का square R T, third condition है चार पॉइंट दो आई का स्क्वायर आर टी। अपन इन तीनों मेथड से अपन इसको सोल्व कर सकते हैं। अपने पास जो फर्स्ट फॉर्मूला है वही यहाँ लागू हो गया है ना। देखो फर्स्ट फॉर्मूला अपने पास वो यहाँ लागू हो गया, यही देख लेते हैं, ये रद्द। अब देखो आई का स्क्वायर आर टी, इसका मतलब पावर कितनी है क्वेश्चन में, ये पावर दे रखी है 250 वाट, 15 मिनट तक यूज करते हैं तो ये 15 मिनट है, ठीक है ना। और मिनट को अपन सेकंड में कन्वर्ट करते हैं तो 60 मल्टीप्लाई कर देते हैं, कितने, 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब ये अपने पास आ गया 250 इंटू 60 को 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह छह की नब्बे, नौ सौ सेकंड आ गया। और 900 को आप 250 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आ गया 22,500 जूल। अब देखते हैं दोस्तों, सबके समझ में आ गया। अब अपन आगे बढ़ते हैं।
इसने नहीं लिया वो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है ना। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो एक सौ वाट का हीटर है, क्योंकि दोस्तों मैं हीटर के बारे में इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि आपने हीटिंग प्रभाव पढ़ा है, उस हीटिंग प्रभाव में आपने एक एग्जाम्पल लिया था, सबसे पहले लिया था विद्युत फ्रेश, और विद्युत फ्रेश के बारे में भी मैंने दो तीन क्वेश्चन निकाल के बताया था। फिर लिया था आपने क्या, हीटर, और फिर लिया है लैंप। तो पहला शब्द क्या लिया था आपने, विद्युत फ्रेश। क्या लिया था आपने, विद्युत फ्रेश, यही लिया था ना आपने। ये विद्युत फ्रेश है। विद्युत फ्रेश से मैंने कहा था कि विद्युत फ्रेश का जो हीटिंग एलिमेंट होता है, heating element, element, heating element किसका बनाया आपने, नाइक्रोम का। दोस्तों किसका बनाया आपने हीटिंग एलिमेंट, नाइक्रोम। और नाइक्रोम है उसका गणना कितना होता है दोस्तों, नाइक्रोम का ताप गुणांक कितना है, ताप गुणांक क्वेश्चन पूछ लेगा, ताप गुणांक कितना है, zero point zero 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 one four, ठीक है ना। किसमें ताप गुणांक है वो प्रति डिग्री सेंटीग्रेड में आएगा, किसमें आएगा, प्रति डिग्री सेंटीग्रेड में। अगली कंडीशन है, अगर आपको ऐसे पूछ ले नाइक्रोम की ऊष्मीय चालकता या तापीय चालकता कितनी होती है, तो आपको पूछेगा नाइक्रोम की, नाइक्रोम की तापीय चालकता, तापीय चालकता, नाइक्रोम की तापीय चालकता M minus one K minus one, ये लो तापीय चालकता आपके सामने आ गई है, ठीक है ना। अब देखते हैं आप लो दोस्तों, ऐसा कैसे इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप। दूसरी कंडीशन है, अगर यहां से क्वेश्चन और एग्जामिनर उठा सकता है कि ऐसा ही नियम के अनुसार विद्युत प्रेस कितने वाट की बनाई जाती है, ऐसा ही नियम के नियम अनुसार, ऐसा ही नियम अनुसार कितने वाट की बनाते हैं, 750 वाट की। कितने वाट की बनाते हो आप, 750 वाट की। जो आपकी विद्युत फ्रेश होती है वो क्या है, 750 वाट में आप बनाते हो। हीटिंग एलिमेंट किसका बना, नाइक्रोम का, और नाइक्रोम का गलनांक कितना होता है, 1400 डिग्री सेंटीग्रेड। तापीय गुणांक कितना होता है, 0.0014 प्रति डिग्री सेंटीग्रेड, और जो तापीय चालकता होती है वो 11.3, ठीक है ना। अब देखते हैं आगे, आगे चलते हैं। सेकंड एग्जांपल था आपका।
हीटर के बारे में चल रहा था तो अपन हीटर में केवल दो क्वेश्चन सोल्व किए अपन अभी तक। तीसरा क्वेश्चन सोल्व करेंगे। एक सौ वाट का हीटर है या 200 वाट का मान लो जी 100 वाट का मान लो, एक ही बात है। 200 का मानो आपकी इच्छा है 100 का मानो या हजार का मानो, कुछ भी मान लो आप। तो मान लेते हैं कि हजार वाट का हीटर है, ठीक है ना। एक नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, एक हजार वाट का हीटर है, एक हजार वाट का हीटर, एक हजार वाट का हीटर है, प्रतिदिन दो घंटे चलाए जाने पर, प्रतिदिन प्रतिदिन दो घंटे चलाए, प्रतिदिन दो घंटे चलाए जाने पर जाने पर एक हजार वाट का हीटर है, प्रतिदिन दो घंटे चलाए जाने पर कितनी यूनिट बिजली का उपभोग करेगा? कितनी यूनिट, कितनी यूनिट बिजली का, बिजली का उपभोग यानी खपत, उपभोग का मतलब है खपत, कितनी यूनिट बिजली का उपभोग करेगा? लो जी आपके सामने क्वेश्चन हो रहा है। एक हजार वाट का हीटर है, प्रतिदिन दो घंटे चलाए जाने के बाद या चलाए जाने पर कितने यूनिट बिजली की खपत करेगा? ठीक है ना। अब देखते हैं, निकालो दोस्तों इसको। सबसे पहली कंडीशन है, आप निकालना क्या है, यूनिट में पूछ रहे हैं। बोले सर जो भी अगर वैल्यू आए वो यूनिट में आनी चाहिए, जो भी वैल्यू आ रही है क्वेश्चन में वो यूनिट में आनी चाहिए। अब देखते हैं, सबसे पहली कंडीशन है यूनिट निकालने का फॉर्मूला क्या है, यूनिट बराबर देखो शक्ति किसमें आती है हमेशा वाट में, ठीक है ना। शक्ति किसमें आएगी, वाट में, इनटू समय, और समय किसमें आएगा, घंटे में, ठीक है ना। दिनों की संख्या, दिनों की संख्या ऐसे भी निकाल सकते हो ना आप, अपॉन हजार। लो जी, इसका मतलब है क्वेश्चन में ऑलरेडी दे रखा है हजार वाट का हीटर है और प्रतिदिन दो घंटे चलाते हो आप, दो घंटे यूज करते हो और पावर जो खपत हो रही है वो यूनिट में पूछ रहा है। इसका मतलब है पावर कितनी है, हजार वाट। सोल्व करो, हजार वाट इंटू समय कितना है, दो घंटे, और प्रतिदिन यूज कर रहे हो अपॉन हजार। देखो हजार से हजार कैंसिल हो गया, दो को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो यूनिट। आंसर क्या आपका आया?
मतलब है कि ये जो विद्युत हीटर है हजार वाट का, इसको प्रतिदिन दो घंटे चलाए जाने पर ये कितनी यूनिट बिजली की खपत करेगा? प्लस सर दो यूनिट। अब देखो स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, ले लो स्क्रीनशॉट ले लो, सब सबके समझ में आ गया। अब चलते हैं आगे, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं इसमें। एक 500 वाट, एक 500 वाट का टोस्टर 30 मिनट तक चालू रखने पर उपयोग की गई ऊर्जा कितनी होगी? देखो साहब नया क्वेश्चन आ गया ना आपके सामने। बोले एक 500 वाट का टोस्टर है, अरे टोस्टर भी क्या है, विद्युत शक्ति की खपत ही करेगा। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 500 वाट का टोस्टर, 500 वाट का टोस्टर 30 मिनट तक, 30 मिनट तक चलाया जाता है। 500 वाट का टोस्टर है वो 30 मिनट तक चलाया जाता है, तो बताओ उपभोग की गई ऊर्जा कितनी? तो उपभोग, उपभोग का मतलब है खपत, खपत, उपभोग की गई ऊर्जा है। दोस्तों कितना है, निकालो इसको। क्वेश्चन है आपके सामने, एक 500 वाट का टोस्टर है और प्रतिदिन, सॉरी, एक 500 वाट का टोस्टर है और प्रतिदिन चलाओ, चाहे आप उसको, उसको 30 मिनट चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। एक 500 वाट का टोस्टर है, 30 मिनट तक यूज करते हैं, तो बताओ ये कितनी विद्युत शक्ति की खपत करेगा, ठीक है ना। अब देखो इधर देखो क्या है, ऊर्जाएं तो ज्ञात करनी है। H बराबर आपने अभी सूत्र है आई का स्क्वायर आर टी, अभी देखा ना, बराबर आई का स्क्वायर आर टी, ये सूत्र आपने अभी देखा था। अब देखो इसका मतलब क्या हुआ, H बराबर आई का स्क्वायर आर टी। दोस्तों क्वेश्चन में दे रखा है 500 वाट और 30 मिनट, 500 वाट और 30 मिनट, ठीक है ना। तो देखो वाट है, जो पावर है वो सदैव किसमें आती है, वाट में। इसका मतलब है आई का स्क्वायर आर, ये फिर पावर आ गई प्लस है आई का स्क्वायर आर, ये लो पावर आ गई ना। अब देखो इसको सोल्व करते हैं अपन, सोल्व करते हैं ना तो देखते हैं H बराबर पावर कितनी है 500 वाट, समय कितना है? तीस मिनट। और तीस मिनट को सेकंड में चेंज कर दो, साठ सेकंड। क्योंकि एक मिनट में कितनी सेकंड होगी? साठ। ठीक है ना? अब देखते हैं। तो छतिया अठारह, इसका मतलब है अठारह सौ सेकंड हो गई। तीस मिनट में कितनी सेकंड हो गई? अठारह सौ। छतिया अठारह, इसका मतलब है अठारह सौ। कितनी सेकंड आ गई आपके पास? अठारह सौ। ठीक है ना? अब देखो तो अब इसको आगे सोल्व करेंगे। H बराबर अठारह पंजे नब्बे, कितने आ गए? दो, चार। इसका मतलब है ये आपके पास कितने आ गई? देखो, ये जो भी वैल्यू आई है वो जूल में आई है। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख। ठीक है ना? अब नौ लाख जूल आ गई ना आपके पास। अगर इस जूल को किलो जूल में चेंज करो तो देखो जूल को किलो जूल में चेंज करेंगे ना अपन तो आगे चलेंगे अपॉन हज़ार से डिवाइड कर दो। तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो कैंसिल हो जाएगी, क्योंकि तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो कैंसिल तो आपके पास आ गई 900 किलो जूल। आंसर अगर किलो जूल में पूछे तो आपके पास आ जाएगा 900 किलो जूल। ठीक है दोस्तों, अब इस ये क्या सबके समझ में आया? नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा देख लेंगे। आप एक बार। अब चलते हैं आगे। देखो एक बार देख लेते हैं 500 वाट का एक टोस्टर है 30 मिनट तक इसको आप यूज़ करते हो तो बताओ ये कितनी ऊर्जा की खपत करेगा? तो ऊर्जा ही तो ज्ञात करनी है, H बराबर आई का स्क्वायर आर टी तो H बराबर आई स्क्वायर आर टी इसका मतलब है पावर ऑलरेडी आपको क्वेश्चन में दे रखी है 500 वाट, और टाइम दे रखा है 30 मिनट तो 500 इंटू तीस तो अब मिनट है, केवल 30 मिनट है तो मिनट को आप सेकंड में चेंज करोगे 60 से मल्टीप्लाई करोगे तो 30 मिनट में कितनी सेकंड हो गई? छत्तिया अठारह अठारह सौ सेकंड आ गई आपको, और 500 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी। अगर इस वैल्यू को जूल को आप किलो जूल में चेंज करें तो इस हज़ार से डिवाइड कर देना, ठीक है ना? अब देखो, ले लो स्क्रीनशॉट। अब अपन आगे चलते हैं। अपन ने एक एग्जांपल और लिया था कि सर लैंप लिया था क्या? लैंप। अब देखो।
लैंप में। अगर लैंप में भी अपन देखते हैं तो पाँच सात क्वेश्चन आपको सोल्व करवा सकता हूँ मैं, ठीक है ना। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक 200 वोल्ट के बिजली के बल्ब में, एक 200 वोल्ट के बिजली के बल्ब से 3 एम्पियर की विद्युत धारा, 3 एम्पियर की विद्युत धारा फॉलो हो रही है, ठीक है ना। तो ये कितनी पावर की खपत करेगा, अब देखते हैं। इसका मतलब क्या है, एक कोई बिजली का लैंप है, बल्ब है, ठीक है ना। एक बिजली का लैंप 200 वोल्टेज सप्लाई से संयोजित है। दोस्तों एक 200 वोल्टेज का, सॉरी 200 जो वोल्टेज है, एक लैंप है जो 200 वोल्टेज स्रोत से जुड़ा हुआ है और 3 एम्पियर विद्युत धारा बह रही इसमें। इस लैंप, लैंप से एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो बताओ ये कितनी विद्युत शक्ति की खपत करेगा? तो बताओ यह कितनी विद्युत शक्ति की खपत करेगा। लो जी, इसमें भी क्या निकालनी है आपको, पावर। बोले एक 200 वोल्टेज स्रोत से एक लैंप है, 200 वोल्टेज स्रोत से जोड़ दिया जाए और लैंप में से 3 एम्पियर करंट फ्लो हो रही है, तो पावर ज्ञात करके बताओ। देखो दोस्तों सोल्व करते हैं अपन। P बराबर V इंटू आई है क्या, ये फॉर्मूला होता है क्या, ऐसे होता है P बराबर I का स्क्वायर, P बराबर V का स्क्वायर अपॉन R, और ये आपके सामने है P बराबर V इंटू आई। तो वोल्टेज का मान कितना है, इसमें वोल्टेज का मान दे रखा है 200 वोल्टेज और करंट कितनी बह रही है, 3 एम्पियर करंट। तो देखो वोल्टेज कितना है 200 इंटू तीन, कितना आ गया 600। लो जी पावर कितनी आ गई 600 वाट। पावर कितनी आ गई आपके पास 600 वाट। ये आपका क्वेश्चन सोल्व, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट ले लो ऐसे कैसे इसका।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 100 वाट का लैंप, 100 वाट का लैंप है जो 200 वोल्टेज स्रोत से संयोजित है। लो जी, 100 वाट का लैंप, 100 वाट का लैंप है जो 200 वोल्टेज स्रोत से संयोजित है। 100 वाट का लैंप है जो 200 वोल्टेज स्रोत से संयोजित है, तो लैंप के फिलामेंट का प्रतिरोध, तो लैंप के फिलामेंट का प्रतिरोध रेजिस्टेंस ज्ञात करो। लो साहब, आपके सामने एक नया क्वेश्चन आ गया है। 100 वाट का जो लैंप है 200 वोल्टेज स्रोत से संयोजित है, तो लैंप के फिलामेंट का प्रतिरोध टेस्ट करो, आप निकालो, क्योंकि टेस्ट करने के सूत्र है आर बराबर वी का स्क्वायर अपॉन पी होता है क्या ऐसे? इसका मतलब है कि अगर आर की वैल्यू आप ज्ञात कर रहे हो तो वोल्टेज का वर्ग कर दो और पावर से डिवाइड कर देते हैं। तो वोल्टेज कितना है ऑलरेडी अपने पास, देखो कितना वोल्टेज दे रखा है, 200 वोल्टेज, और वाट कितनी दे रखी है, 100 वाट। तो 200 वोल्टेज, इसका मतलब है 200 का वर्ग अपॉन पावर कितनी है, 100 वाट। तो 200 का वर्ग को अपन सोल्व करेंगे तो अपने पास आ गया चालीस हजार अपॉन सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, अपने पास आ गया इसका रेजिस्टेंस 400 ओम। तो टोटल रेजिस्टेंस कितना आ गया, 400 ओम। स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, सबके समझ में आ रहा है? नहीं आए कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा और देख लेंगे। देखो अगर इसी क्वेश्चन पे देखते हैं, अगर इसी क्वेश्चन को हल्का सा घुमा के अगर चेंज कर दूं और नया क्वेश्चन बना दूं आपके लिए, तो देखो बना के देख लेते हैं एक बार।
देखो 100 वाट व 200 वाट के लैंप, दो लैंप ले लिया आपने, एक लैंप है 100 वाट का और एक लैंप है 200 वाट का, और 200 वोल्टेज स्रोत से संयोजित कर दिया जाता है। लैंप को 200 वोल्टेज सप्लाई, सप्लाई से 200 वोल्टेज सप्लाई, सप्लाई से संयोजित कर दिया जाता है। तो लैंप के, लैंप के फिलामेंट, फिलामेंट का प्रतिरोध की गणना गणना अनुपात में करें। लो जी, 100 वाट व 200 वाट के लैंप, इसका मतलब दो लैंप है, एक लैंप कितना है 100 वाट का और एक दूसरा लैंप कितना है 200 वाट का है, और दोनों लैंपों को 200 वोल्टेज स्रोत से जोड़ दिया जाए तो लैंप के फिलामेंट की गणना आप अनुपात में निकाल के बताओ। देखो कितना वाट है, एक 100 है, एक 200 वाट है, और 200 वोल्टेज स्रोत से जोड़ रहे हैं अपन, ठीक है ना। अब देखते हैं, पहली कंडीशन है आर बराबर वी का स्क्वायर अपॉन पी से निकाल लेंगे। सबसे पहली कंडीशन आपको ये भी बता दूँ मैं आपको कि जो आपका ये फिलामेंट है, ये फिलामेंट, ये फिलामेंट किसका बनाया आपने, टंगस्टन का, और टंगस्टन का गणना कितना होता है 3400 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना होता है 3400 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर मैं टंगस्टन का ताप गुणांक की बात करूँ, ताप गुणांक की बात करें, ताप गुणांक तो देखो zero point zero zero five three seven, ठीक है ना। ताप की बात करें तो zero point zero zero five three seven, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अब इस क्वेश्चन को देखते हैं कि अगर पहली सिचुएशन है आर बराबर वी का स्क्वायर अपॉन पी, तो पहली कंडीशन कितना है, 100 वाट का लैंप दे रखा है, तो 100, सॉरी वाटेज दे कितना दे रखा है आपको? 100 वाट। और वोल्टेज कितना दे रखा है? 200। तो 200 का वर्ग अपॉन 100। पहली सिचुएशन तो ये आ गई आपके पास। दूसरी सिचुएशन ये देख लो, वी का स्क्वायर अपॉन पी। तो दूसरी कंडीशन कितना है? वोल्टेज 200 अपॉन पावर कितनी है? 200। पहली कंडीशन इसको अपन 200 का वर्ग कितना हो गया? चालीस हजार अपॉन सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, अपने पास क्या आ गया? 400 ओम। क्या आ गया? 400 ओम। देखो फर्स्ट कंडीशन में अपने पास आ गया 400 ओम रेजिस्टेंस। और सेकंड कंडीशन देखते हैं अपन, सेकंड कंडीशन देखते हैं कि अगर इसको सोल्व करेंगे तो 200 का वर्ग कितना हो गया? चालीस हजार अपॉन दो सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो से दो गया, कितना आ गया? 200 ओम। अब अनुपात में देखेंगे, नीचे देखो 400 अनुपात 200, ऐसे लिख दूं क्या इसको? अब ये है संख्या तो जीरो से जीरो कैंसिल, दो एकम दो, दो दूनी, इसका मतलब अपने पास आंसर आ गया दो अनुपात एक। वैल्यू क्या आ गई अपने पास अनुपात में? दो अनुपात एक। ठीक है दोस्तों, आज के लिए काफी है। अब अपन नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, जो भी है मैटर अपने पास वो अगली क्लास में देखेंगे।